Hello everyone, welcome to MS Study Guru. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको नोट्स कैसे बनाने हैं। अक्सर ही मैं हमेशा हर वीडियो में बोलती हूँ कि आप Ugc Net की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके खुद के नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो बहुत सारे लर्नर्स मुझसे पूछते हैं कि नोट्स आखिर बनाए कैसे, कैसे शुरू करें, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में वही चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आप में से कोई भी बच्चा जो पहली बार चैनल पे आया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। मेरे साथ जुड़ने के लिए, मेरी सारी क्लासेस को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का ग्रुप नज़र आ रहा है, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर मेरी सारी क्लासेस की डिटेल्स आपको मिल जाती है, ठीक है जी। सो लेट्स स्टार्ट. देखिए, सबसे पहले द इम्पॉर्टेंट थिंग की जो अक्सर ही बहुत सारे लर्नर्स के माइंड में रहती है कि अगर हम नोट्स बनाएं तो आखिर वो कितने पेजेस के होने चाहिए, ठीक है। बेसिकली आप कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, कोई भी बुक पढ़ रहे हैं पेपर वन के लिए या पेपर टू के लिए, वो बुक मान लीजिए अगर 200 से 300 पेजेस की होती है, है ना, तो उस बुक से आपको अपने नोट्स बनाने हैं। वैसे तो मैं बोलती हूँ अगर आप खुद के नोट्स बना रहे हैं तो आप मल्टीपल सोर्सेज का सहारा ले सकते हैं, बट उन सोर्सेज को आपको अपने नोट्स में समराइज़ करना है। जैसे आपने एक बुक फॉलो कर ली, इसके अलावा कुछ एजुकेटर की क्लासेस फॉलो कर ली, है ना, कुछ क्लासेस फॉलो कर ली, मतलब आ, कुछ पीपीटीज़ वगैरह जो है वो देख ली, है ना। दो तीन सोर्सेज का सहारा ले सकते हैं, बट उन सोर्सेज को समराइज़ करके आपको अपने खुद के नोट्स बनाने हैं, ठीक है। अब नोट्स बनाने का पहला फ़ायदा ये है कि अब जो नोट्स में चीज़ें लिख रहे हैं वो आपकी हैंड रिटन चीज़ें होती हैं, तो जब भी कोई चीज़ आपके हाथ से निकलती है ना, एक बार वो कहीं ना कहीं आपके दिमाग से भी निकल जाती है, है ना। मतलब वो चीज़ आपको कहीं ना कहीं दिमाग में भी रिवाइज होने लगती है जब आप उस चीज़ को अपने हाथ से निकालते हैं। तो, तो ये फ़ायदा होता है। अब बेसिकली अगर आपकी बुक 200 से 300 पेजेस की है तो कई बार क्या करते हैं हम लोग, बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि बुक में जो भी जितना भी स्टफ़ है ना, अगर एक टॉपिक को बुक में एक पेज में समझाया गया तो हम नोट्स का भी एक पेज ही बना लेते हैं, मतलब पूरी उठाकर बुक ही अपने नोट्स में छाप देते हैं, तो फिर बुक में और उस नोट्स में हमारे कोई फ़र्क बचता ही नहीं है। This is a very silly mistake, कभी भी ये नहीं करनी। आपके अगर 200 से 300 बुक के पेजेस हैं तो आपके नोट्स के मैं यहाँ पे पेजेस स्पेसिफिक नहीं करूँगी कि कितने होने चाहिए, बट ये चीज़ याद रखिएगा कि जितने भी आपके बुक के पेजेस हैं उसका तीसरा या चौथा हिस्सा ही आपके नोट्स होने चाहिए, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी ये चीज़ डिपेंड करती है कि वो बुक आपके पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए कितनी हेल्पफुल है या नहीं है, ये सब चीज़ें उस पर भी डिपेंड करती हैं। बट जो भी चीज़ें आप अपने नोट्स में लिख रहे हैं ना, इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, सिर्फ वही चीज़ आनी चाहिए जो भूलने वाली है, जो भूलने वाली है, ठीक है। आपको देखिए, अब जैसे मान लीजिए मैं कोई बुक पढ़ रही हूँ, उस बुक में लिखा हुआ है कि एडम स्मिथ जो है वो फादर ऑफ इकोनॉमिक्स है और एडम स्मिथ की वेल्थ ऑफ नेशंस बुक आई थी। अब आपको ये चीज़ पता है, you know very well, और आपको पता है ये चीज़ आप कभी भूल ही नहीं सकते। मैं कभी नहीं ये चीज़ भूल सकती, इकोनॉमिक्स वाला स्टूडेंट कभी नहीं ये चीज़ भूल सकता, उसको पता है। तो बताइए इसको नोट्स में लिखने का क्या फ़ायदा? इसमें नोट्स में लिखने का इसको मतलब ये हुआ ना कि आप जानबूझकर अपने नोट्स की लेंथ बढ़ा रहे हैं और अपनी बुक में और नोट्स में कोई फ़र्क रहने ही नहीं दे रहे, है ना। तो बेसिकली सिर्फ आपको भूलने वाली चीज़ें ही अपने नोट्स पर लिखनी है, जिन चीज़, जो चीज़ आप भूल जाते हैं, जो चीज़ आपके सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर हो चुकी है, आपको नहीं भूलेगी, उन चीज़ को नोट्स में लिखने का कोई भी पर्पस नहीं है, ठीक है। It is completely waste of time, waste of pages, ठीक है। ये चीज़ आपको सिर्फ भूलने वाली लिखनी है। दूसरी बात यहाँ पे, दूसरी चीज़ यहाँ पे इम्पॉर्टेंट, बड़े स्टूडेंट्स ये गलतियाँ करते हैं, आपके नोट्स वैसे ही होने चाहिए जो आपको समझ आ सके, जो आपको समझ आ सके। ऐसे नहीं होने चाहिए कि अगर दूसरा कोई भी बंदा आपके नोट्स देखे तो वो नोट्स देख के कहे अरे वाह क्या बात है, कितने सुंदर नोट्स बनाए हैं, है ना। इस चीज़ को करने की कोशिश मत कीजिएगा, अपने नोट्स से दूसरों को इम्प्रेस करने की कोशिश मत कीजिएगा। यहाँ पर मेरे कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने नोट्स को सजाने में बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं, जैसे कि, अ, रेड पेन से हेडिंग लिख लो, फिर ब्लू पेन से एक्सप्लेनेशन कर दो, फिर ब्लैक पेन से फ्लो चार्ट बना दो, पेंसिल स्केल लेकर डायग्राम्स बनाओ, है ना, और साइड पे थोड़े मार्जिन्स वगैरह ड्रॉ कर दो, है ना। Completely waste of time, completely. और मैं सच में बताऊं आपको, जब मैं बैचलर्स में और मास्टर्स में थी ना, मेरी क्लास में जो लड़कियां ऐसे नोट्स बनाया करती थी ना, उनके न-, एग्ज़ाम में कभी भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हो पाती थी। सच में ये चीज़ है, उनकी एग्ज़ाम में कभी भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हो पाती थी, पता नहीं क्यों। बट जो अच्छा परफॉर्म करती थी एग्ज़ाम में ना, वो वही लड़कियां होती थी जिनके नोट्स सिर्फ उनको खुद को ही समझ में आते थे, यानी कि उसमें कुछ भी किसी भी तरह की सजावट नहीं होती थी, ठीक है। तो आपके नोट्स जस्ट फ्री हैंडली आपने लिखे हों, गंदी हैंड राइटिंग में लिखे हों, जैसे मर्जी लिखे हों, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, लड़के बच्चे बोलते हैं कि हम, हमको सुंदर हैंड राइटिंग लिखने का बहुत शौक़ है, हमको है ना, सजावट से लिखने का शौक़ है, ठीक है, दिस इज़ योर हॉबी, तो आप इस अपनी हॉबी को अपने एग्ज़ाम में मत लाइए ना, अपने एग्ज़ाम के आड़े मत लाइए, ठीक है। फ्री हैंडली लिखिए, गंदा लिखिए, जैसा भी लिखिए, बस आपको समझ में आना चाहिए ऐसा लिखिए। पेन, पेन, पेन पेंसिल से नहीं डायग्राम बनाने में टाइम लगता है, छोड़िए, पेन से डायग्राम बना लीजिए, जस्ट वैसे करिए जैसे आपको समझ लगता है, सिर्फ आपको समझ में आने चाहिए, किसी और को समझ आते हैं नहीं आते, दैट्स नॉट योर प्रॉब्लम, आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। सिर्फ ऐसे नोट्स होने चाहिए। कई बार हम लोग सोचते हैं यार कोई देखेगा तो क्या कहेगा, इतने गंदे नोट्स बनाए हैं, तो किसको दिखाने हैं भाई आपको, ये आपके पास ही रहने वाले हैं, किसी को नहीं ये देखने नोट्स, ठीक है। तो this is a very important thing. बस उतने ही, उतनी ही मेहनत लगाइए, उतनी ही ऐसी ही हैंड राइटिंग लिखिए जिससे आपको समझ में आ सके।
This is most important thing. अच्छा, अब मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल देती हूँ। ये मान लीजिए ये एक डायरी है, ठीक है। तो मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूँगी कि आप जब भी कोई नोट्स बनाने जाएँ तो आप इसी तरह का, ये रजिस्टर नहीं है मेरे, मेरे पास एक डायरी है, आप इस फॉर्म का कोई रजिस्टर ले सकते हैं। ऐसे नोट्स बनाएं जिसमें, जिसमें वो रजिस्टर ना पार्ट्स में डिवाइड हो। जैसे आप देख सकते हैं डायरी कुछ पार्ट्स में डिवाइड है, है ना। तो इससे क्या होगा, जैसे आपने इसके फर्स्ट पार्ट पे यूनिट वन कर लिया, अब इसके सेकंड पार्ट, इस पार्ट पे ग्रीन वाले पे आपने यूनिट टू कर लिया, अब थर्ड पार्ट आ, आ जाता है, ये देखिए ये रेड वाला, यहाँ पे आपने यूनिट थ्री कर लिया, अब ये आपका इतना पोर्शन यूनिट फोर कर लिया, है ना। तो ये पार्ट्स में डिवाइड है डायरी। तो कोशिश कीजिए आप कोई ऐसा रजिस्टर लीजिए जो इस तरह पार्ट्स में डिवाइड हो। इससे क्या होगा कि मान लीजिए आप, आपको एट्थ यूनिट पढ़ना है तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, आपको सिंपल पता है एट्थ यूनिट मैंने यहाँ पे किया था, यहाँ पे खोल के चलो जी एट्थ यूनिट पढ़ लो, है ना। तो वो आपकी ही सिंप्लिसिटी बढ़ जाएगी, आपका टाइम बचेगा, एक क्लियर कट चीज़ें, क्रिस्प चीज़ें आपके सामने फटाफट से खुल जाएंगी अगर आप इस तरह का कोई रजिस्टर लेते हैं जो आराम से मिल जाता है मार्केट से, जो पार्ट्स में डिवाइड हो, ठीक है। तो नोट्स ज़्यादा लेंथी नहीं बनाने, मैं तो हमेशा यही कहूँगी आपको, बुक को छोड़िए, सोर्सेज को छोड़िए, जस्ट याद रखिए कि जो आपके नोट्स हों वो आपके, अ, एक यूनिट के नोट्स बीस से तीस पेजेस से ज़्यादा मत कीजिए, ठीक है। एक यूनिट के पेज आपके बीस, बीस से पच्चीस पेजेस रखिए बस, इससे ज़्यादा मत रखिए, ठीक है। इससे ज़्यादा बहुत बल्क हो जाएंगे, इससे ज़्यादा अपने नोट्स बनाने की कोशिश मत करिए, these are sufficient. इसके अकॉर्डिंग ही आप चलें, डी आई कॉम्प्रीहेंशन को निकाल दूं और टोटल आपके आठ यूनिट्स बनते हैं, तब भी अगर मैं देखूं तो कम से कम आपके एक सौ साठ से, अ, एक सौ साठ के दो सौ पेजेस के नोट्स तो तब भी बन ही जाते हैं। These are very much, बहुत हैं, ज़रूरत से ज़्यादा हैं। मैंने मैक्सिमम लिमिट बताई है बीस से पच्चीस पेजेस, आप इससे कम भी रख सकते हैं इस लिमिट को, ठीक है, बट इससे ज़्यादा नहीं। इससे ज़्यादा रखेंगे तो बुक में और आपके नोट्स में फ़र्क नहीं रहने वाला, ठीक है। हाँ, तो यही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी थी नोट्स को लेके, कितने पेजेस का पर यूनिट होना चाहिए, कौन सी चीज़ें नोट्स में लिखनी है। अगर आपके लिए चीज़ें हेल्पफुल रही होंगी तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Okay, so thank you very much for watching, take care, bye bye.